नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Deepti Singh academy में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए सरकारी नौकरी की तैयारी से संबंधित और शिक्षक पात्रता से संबंधित एक नया स्टडी मटेरियल लेकर आए हैं, तो बने रहे हमारे साथ। लेकिन उससे पहले
अगर आप एमपी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो एक बेहतरीन ऐप है जिसका नाम है एमपी परीक्षा ऐप, जिसके माध्यम से आप शिक्षक वर्ग 1, शिक्षक वर्ग 2 की स्पेशल टेस्ट सीरीज का लाभ ले सकते हैं। 50,000 से अधिक प्रश्न आप वहां पर निःशुल्क लगा सकते हैं और यदि कोई टेस्ट सीरीज आप लेते हैं तो 230 रुपए की टेस्ट सीरीज मात्र 115 रुपए मिलेगी। यदि आप हमारा जो कोड है DEE लाभ यानी DLABH50 जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है यूज करेंगे तो आपको इस एप्लीकेशन में 50% की छूट मिल जाएगी टेस्ट सीरीज खरीदने पर। तो दोस्तों अभी अपनी सफलता सुनिश्चित करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि 4,90,000 से ऊपर लोगों ने हम पर भरोसा किया है। आप भी जुड़ जाइए नंबर 1 एजुकेशन चैनल के साथ।
साथियों, आप स्टडी मटेरियल आपकी परीक्षाओं से संबंधित हमारे YouTube channel पर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, साथ ही साथ स्टडी मटेरियल भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन बटन आप ज़रूर दबाएं, क्योंकि हम आगे आपके लिए आपकी सरकारी नौकरी की परीक्षा से संबंधित, उनकी तैयारी से संबंधित और शिक्षक पात्रता से संबंधित जो कि वर्ग 1 वर्ग 2 से संबंधित है, हम स्टडी मटेरियल लेकर आने वाले हैं। आशा करते हैं इसके पहले के वीडियो आपको ज़रूर मिले होंगे, तो बने रहे हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। प्राचीन काल में शिक्षण शास्त्र के प्रमुख साधन थे चार्ट एवं मॉडल। वर्तमान समय में शिक्षण शास्त्र के साधन हैं दूरदर्शन। शिक्षण शास्त्र के समावेश हैं अधिगम का, सूक्ष्म शिक्षण का, व्यवहार विश्लेषण का। हिलायार्ड जेसन के अनुसार शिक्षण शास्त्र के लक्ष्य हैं सूचना प्रसार, विशिष्ट कौशलों के अभ्यास में सहायता, पृष्ठ पोषण की व्यवस्थाओं में सहयोग देना। शिक्षण शास्त्र के सामान्य लक्ष्य हैं समूची शिक्षा पद्धति का प्रबंध करना, शिक्षण शास्त्र का विशिष्ट लक्ष्य है विद्यार्थियों की शिक्षा संबंधी आवश्यकता को पहचानना। शिक्षण शास्त्र का प्रमुख लक्ष्य है अधिगम विधियों का आधुनिकीकरण। हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर एवं जनसंचार माध्यमों का प्रयोग शिक्षण शास्त्र के किस उद्देश्य के अंतर्गत आता है? विशिष्ट उद्देश्य। शिक्षण अधिगम विधियों का आधुनिकीकरण शिक्षण शास्त्र के किस उद्देश्य में आता है? प्रमुख उद्देश्य। समूची शिक्षा पद्धति में सुधार एवं प्रबंध का उद्देश्य आता है। सामान्य उद्देश्य। शिक्षण शास्त्र का प्रमुख क्षेत्र है शिक्षण अधिगम विश्लेषण का विकास। रॉन 3 के अनुसार शिक्षण शास्त्र का क्षेत्र है उद्देश्यों व लक्ष्यों की पहचान, अधिगम पर्यावरण का आयोजन, विषय वस्तु की खोजन एवं संरचना। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार शिक्षण शास्त्र का प्रमुख क्षेत्र है शिक्षा के औपचारिक एवं अनौपचारिक क्षेत्रों में सूचना का प्रसार। शिक्षण शास्त्र के प्रमुख पक्ष हैं 3। शिक्षण शास्त्र के अदापक्ष से आशय है छात्र का प्रारंभिक व्यवहार। शिक्षण शास्त्र के प्रदा पक्ष से अभिप्राय है छात्र का अंतिम व्यवहार।
निम्नलिखित में कौन सा पक्ष शिक्षण शास्त्र से संबंधित है? अदा, प्रदा, अधिगम प्रक्रिया। निम्नलिखित में कौन सा तथ्य अदा प्रक्रिया में समावेशित नहीं होता है? विषय वस्तु की विशेषताओं की पहचान।
दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन जरूर दबाएं इसी प्रकार के और वीडियोस देखने के लिए।
निम्नलिखित में कौन सा तथ्य प्रदा पक्ष से संबंधित है? विषय वस्तुओं की विशेषताओं को पहचानना। विषय वस्तु के स्तर होते हैं 3। विषय वस्तु का तार्किक क्रम में प्रस्तुतिकरण संबंधित है विषय वस्तु से, शिक्षण अभ्यास से। शिक्षण विश्वास में निहित तत्व है शिक्षण में निष्ठता, शिक्षण में प्रतिबद्धता। निम्नलिखित में कौन सा तथ्य शिक्षण अभ्यास से संबंधित नहीं है? शिक्षण वृत्ति में नैतिक मूल्यों का पालन। शिक्षण विधियों एवं शिक्षण सूत्रों का प्रयोग संबंधित है शिक्षण अभ्यास से। पृष्ठ पोषण शिक्षण शास्त्र का सोपान है अंतिम। शिक्षण शास्त्र का प्रथम सोपान है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का विश्लेषण। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया शिक्षण शास्त्र का पक्ष है मध्यस्थ। प्रदा शिक्षण शास्त्र का कौन सा पक्ष है? तृतीय।
अदा शिक्षण शास्त्र का कौन से पक्ष हैं? प्रथम, सुकरात को एक शिक्षक के रूप में स्वीकार किया जाए तो आप उसे मानेंगे जन्मजात शिक्षक। शिक्षण शास्त्र के अध्ययन से शिक्षक को ज्ञान होता है शिक्षण सूत्रों का, शिक्षण विधियों का, शिक्षण विज्ञान का। शिक्षण शास्त्र में विश्लेषणात्मक शिक्षण संबंधित है कलात्मक पक्ष से एवं वैज्ञानिक पक्ष से। आलोचनात्मक शिक्षण को शिक्षण शास्त्र के किस पक्ष से संबंधित माना जाता है? कलात्मक पक्ष। शिक्षण शास्त्र में प्रभावी अधिगम प्रक्रिया संबंधित है कलात्मक एवं वैज्ञानिक पक्ष से। शिक्षण शास्त्र की अवधारणा के विकास में सहयोग रहा है श्रव्य दृश्य साधनों के उपयोग का एवं विकसित यंत्रों एवं उपकरणों के उपयोग का। अभिक्रमित अनुदेशन एवं अधिगम शिक्षण शास्त्र के विकास में है सहायक। शिक्षण शास्त्र की प्रकृति है कलात्मक, वैज्ञानिक, तकनीकी से संबंधित।
साथियों, आज का यह वीडियो पूरा होता है। आशा करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपकी परीक्षा संबंधित तैयारियों के लिए हम और बहुत सारे वीडियोस लेकर आने वाले हैं, तो बने रहे हमारे साथ। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन जरूर दबाएं। यह आज का topic child development and pedagogy से संबंधित है। साथियों, अगर आप चाहते हैं इसका PDF download करना तो वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहां पर हमने आपके लिए इसके PDF की लिंक दे दी है, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो बने रहे हमारे साथ साथियों, आपके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।